ब्रेक के बाल अपका स्वागत है नूरपुर के कस्बा जसूर के बाटू पुल के पास एक गाय कुछ दिनों से बिमार थी गोरक्षकों की नजर जब उस बिमार गाय पर पड़ी तो गोरक्षकों नी बारिश की परवान करते हुए गाय को सड़क से उठाका सुरक्ष स्थान पर रखा और उस गाय का तुरंट इलाज करना शुरू कर दिया नूरपुर के कस्बा जसूर के बाटू पुल के पास एक गाय कुछ दिनों से बिमार थी गोरक्षकों की नजर जब उस बिमार गाय पर पड़ी तो गोरक्षकों ने बारिश की परवाना करते हुए गाय को सड़क से उठाकर सुरक्षे स्थान पर रखा और उस गाय का तुरंट इलाज करना शुरू कर दिया गोरक्षक परमुक अरपन चावला ने बताया कि दिन परते दिन आवारा गोरमाता की संख्या वरती जा रही है एक गाय काफी दिन से सड़क के किनारे बिमार पड़ी थी गोरक्षकों द्वारा गोरमाता को शुरक्षे स्थान पर ले जाया गया और गोरमाता का इलाज बजूर्ग हमारे गर का हिस्सा है बैसे ही ये गव माता भी हमारे गर का हिस्सा है इन्हें अबारह ना छोड़े और पन्य कहा कि परशाशन को भी इसके लिए कोई ना कोई उचित कदब उठाना चाहिए अगर जोटा से लेकर कंडवार तक बात की जाए तो लगवग 300 गव मा बेसहारा गुम रही है ये बहुत बड़ी चिंता का कारण है परशाशन को भी हमारा स्थियो करना चाहिए और इन बेसहारा जानबरों पश्वों के लिए कुछ करना चाहिए हंजी अरपन जी दिन पर दिन सड़कों पर बेसहारा गुमती हुए गव माताओं की संख्या बढ़ती जा रही है ये एक गहन चिंता का कारण है आई दिन ही ये गव माताइं चोटिल अवस्थाम में हमारे निस्वात गोसेवकों को मिलती है निस्वात गोसेवकों दौरा और स्थानी लोगों के दौरा आज इस गोमाता का इलाज किया गया और एक सुरक्षी स्थान पर इनने पहुंचाया किया आज बारिश का मुसंध होने के कारण है फिर भी हमारे कुछ निस्वात गोसेवकों और स्थानी लोगों ने बारिश में भी इस गोमाता के इलाज के सनंक्षन के लिए सुरक्षी स्थान के लिए एक उचित विवस्ता की जाएगा